दूस एटी इंडिया बड़ी सोगात को मिलने वाली है सुभास साड़े ग्यारा बचे जम्मू में होने वाली रैली में प्रदान मंतरी नरेंद मोदी जम्मू कश्मीर के 1500 करमचारियों को नूक्ती पत्र भी बाटेंगे तो एक बड़ी सोगात जम्मू को मिलने वाली है कश्मीर को पहली इलेक्ट्रिक ट्रेन की सौगात जम्मू के अलावा देने वाले हैं प्रधान मंत्री और बनियाल संगल दान खंट पर ट्रेन सेवा का उधाटन भी प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी करने वाले हैं भारत के प्रधान मंत्री श्री नरेंदर बोधी आज जम्मू के M.A.M. स्टेडियम में एक भव्य रैली को संबोधित करने जा रहे हैं कुछ ही घंटे बाकी रहे गए हाला कि दिनों का इंतजार था जम्मू कश्मीर के लोगों को यस वक्त हम जहां खड़े हैं स्टेडियम के पास यहां पर रजोरी और पुंच से भी बहुत लोग आया हाला कि के बार रजोरी और पुंच के लोगों की बहुत साई डिमांद पर धानमंत्री नरेंदर बोधी से रही है कांग्रेस की कुमत रही उसमें इतना काम नहीं हुआ डिवेलमेंट देखो आज ऐसी करोन आदमी को राशन फ्री मिलता है इस समय हम जो एस्टी तबका के खास जो आए दस हदार आदमी एस्टी एस्टी तबका गाए ये गुजर तबके से जो तलुक रखता है और ये तमाम अगर किसी गरीब को कुछ वाइदा भी हो आज हमारे बच्चे आज हमारे उपर विजली का लोट और यहां पर लेडर का काम है और सीधा अमाम पर रस्ता दिखाना सिधा इनका ये कहना हैं कि अगर इनके बच्चों के अच्छी तालीम हो रही है तो अगर उनके बच्चों को फ्री राषन मिल रहा है तो मोधी की वज़ा से अगर पाडी लोगों के लिए सोचा गया है तो सतर साल पे जो नहीं हुआ है वो अब बार देश के प्रधान मंतरी वो जरूर बने और बनेंगे भी ये लोगों को भरोसा है विड़ो जल इस राजिव के साथ को मुसिंग नीज़ दे दिया जम्मू के लोग कितने एक्साइटेड है यह आपने सुना प्रधान मंतरी के दौरे को लेकर पीम का ये दौरा राश्ट को समर्पित होगा आए उन एहम सौगातों पर नज़र डालते हैं जो जम्मू कश्मीर को आज प्रधान मंतरी देने जा रहे हैं तो पीम विकास से जुड़े कई प्रोजेक्स का उदखातन करेंगे शिरानियास करेंगे 32,000 करोग उपे से ज्यादा की परयोजनाए हैं इनम प्रधान मंतरी नरेंदर बोदी करने वाले हैं तो यह कुल मिलाकर आप देखें कि 32,000 को रोड़ की सौगात प्रधान मंतरी देने वाले हैं और साथी साथ आई टी एम्स और आयम का भी एक तरह से प्रधान मंतरी उठाचन करने वाले हैं प्रधान मंतरी मोदी के जम्मू दोरे पर लोग खासे उटसाहिब नजार आ दे न्यूज 18 इंडिया से बापचीट में लोगा ने पी-एम मोदी की जमकर तारीफ भी की है तो हम उनका बहुत शुकर गजार है कि नरींदर मोदी साब ने गृप पबलक के लिए बहुत कुछ सोचा है नरेंदर मोदी एक बार फिर साथ ऐसा है कि मोदी जी ने बहुत दिया है अगर देखा जाए अखीकत में देखा जाए तो आप देखें लोग कितने खुश हैं प्रधान मंतरी उनके भीच में पहुचेंगे और ऐसे में बहुत जादा एक्साइटिड हैं क्योंकि पहारी जो समधाई से लोग आते हैं वो खासे खुश है उन्होंने साफ साफ ये का कि अभी तक जितनी इसकारे नहीं है हमारे लिए उन्होंने नहीं सोचा लेकिन प्रधान मंतरी नरिन मूरीद धारा 370 हटने के बाद ये दूसरा दौरा जम्मू का है प्रधान मंतरी का और ऐसे में 22,000 करोड रूपे की सौगात देने वाले हैं जिनमें एम्स, आयाईटी और उसके लाबा आयम और साथी साथ कश्मीर को एक ट्रेन भी सौगात के रूप में प्रधान मंतरी देने वाले हैं और आये सीधे रुक करते मेरी सायोगी कोमल इस वक्त जम्मू से हमारे साथ जुड रही हैं कोमल प्रधान मंतरी का धारा 370 हटने के बाद ये दूसरा दौरा है और लोग खासे उत्साइट हैं हमने आपसे बातचीत में भी लोगों को सुना गूजर समुदाए पहाड़ी समुदाए के लोग खास तोर पर खुश हैं प्रधान मंतरी के आगमन से कोमल से हम बात करने की कोशिश करेंगे उन तक हमारी आवाज नहीं जा रही है लेकिन आपको बता दे प्रधान मंतरी का आज जम्मू दौरा है और क्या कुछ प्रधान मंतरी देने वाले हैं इसको लेकर लोगों में बहुत जादा लोग उत्साहित हैं बनियाल संगलदान खंट पर ट्रेन से वक और घाटन करेंगे कश्मीर को पहली इलेक्ट्रिक ट्रेन की सौगात प्रधान मंतरी देने वाले हैं और ये तमाम चीज़े हैं साड़ा करेल शिक्षा समित कई सेक्टर के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो मिलने वाले हैं जम्मू के लोगों को तो आप समच सकते हैं कि कितनी बड़ी बात आज होने जा रहे हैं जम्मू के लोगों को क्या कुछ मिलने वाला है 32,000 करोड की सौगात मिलने वाली है और उनके प्रधान मंतरी के दोरे को लेकर लोगों में एक खासा उत्सा है उनका साफ साफ यह कहना है कि अभी तक जितनी सरकारे नहीं हैं ऐसा अब तक नहीं हुआता है एक तम से नया रूप ले रहा है जम्मू और कश्मीर के अगर हम बात करें आप देखें कि किस तरह से जमु कश्मीर को टेन की सौगात प्रधान मं Lower29 गीन देने वाले हैं और जमु का दौरा करने वाले हैं उसके लावा एम्ज देश को समर्पित करेंगे प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जम्मू एम्ज जो है वो आज राश्ट को समर्पित करने बाले हैं प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी और पड़ी खबर आ रही है माराच से माराच सरकार ने माराचा समुदाई के लिए आरक्षन बढ़ाने की मांग को लेकर बड़ा प्रैसला लिया है सरकार ने माराचा आरक्षन के लिए आज एक विशेश सत्र बुलाया है सूत्रों के मताबिक सरकार माराठा समुधाय को 10 से 12 फीजदी के बीच आरक्षन दे सकती है माराठ सरकार ने माराठाओं को आरक्षन देने से पहले पूरे राजिम पिछड़े वर्क के माराठाओं का सर्वे भी कराया है तो आपको बता दें मराठा रक्षर को आज मन्जूरी दे सकती है सरकार हमारे साथ हमारे सयोगी मुंबई से जुड़ रहे हैं डाज मन्जूरी साथ हमारे स स्टीक बता दें अज मन्जूरी मुंद लादे सकती है डाज मन्जूरी दे झाल कि समय है